डियर स्टूडेंट्स, चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं class 10th के लिए सब्जेक्ट मैथमेटिक्स को पढ़ना। जैसा कि आप जानते हैं, हम लोग एक्सरसाइज 9.1 को सॉल्यूशन कर रहे हैं। आइए देखते हैं एक्सरसाइज 9.1 के कुछ क्वेश्चंस। क्वेश्चन नंबर 6 तक के हम लोगों को कंप्लीट हो गया था। क्वेश्चन नंबर 7 से स्टार्ट करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 7 क्या बोल रहा है, भूमि के एक बिंदु से एक 20 मीटर ऊंचे भवन के शिखर पर लगा एक संचार मीनार। देख लो ये क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि एक भूमि है, ठीक है, ये एक भूमि है। सबसे पहले सवाल को पकड़िए कि भूमि के एक बिंदु से एक 20 मीटर ऊंचा भवन के, यानी भूमि के एक बिंदु से 20 मीटर ऊंचा, ठीक है, यहाँ हो गया हम लोगों को 20 मीटर, कौन सी ऊंचा हो गया, तो 20 मीटर ऊंचा भवन के शिखर। तो ये हम मान लेते हैं कि ये है क्या अभी, भवन, ठीक है। और इस भवन के शिखर, तो भवन का शिखर तो यही हुआ। अब शिखर पर हमको क्या लगाना है, शिखर पर लगी एक संचार मीनार, यानी कि ये तो भवन हुआ ना, और यहाँ, यहाँ से यहाँ तक के भवन है, और इसी पर हम लोगों को एक मीनार फिट है। क्या है ये, ये मीनार है, मीनार। ध्यान देना, सवाल क्या बोला कि भूमि के एक बिंदु से 20 मीटर ऊंचा, देख लो 20 मीटर जो है ना हम लोगों को सिर्फ यहाँ से यहाँ तक है भवन का। फिर क्या बोला कि इसी, इसी भवन के शिखर पर, भवन का शिखर ये हुआ, इसी शिखर पर एक मीनार लगा हुआ है, एक संचार मीनार है, ठीक है। और मीनार के तल के शिखर का उन्नयन कोण क्रमशः 45 डिग्री और 60 डिग्री है। देख लो अब क्या बोला हम लोगों को, भवन का शिखर पर लगी एक संचार मीनार के तल और शिखर, तो संचार मीनार के लिए तो ये हो जाएगा तल, ये हो जाएगा मीनार का तल, है ना, और ये हो जाएगा मीनार का शिखर। तो बोल रहा है कि मीनार के तल, तल बना दिए यहाँ पे, और शिखर के उन्नयन कोण, तो ये हम लोगों को शिखर है मीनार का, तो ये मीनार का तल है और इसी मीनार का शिखर है, और इसका क्रमशः कोण कितना कितना है, तो 45 डिग्री और पूरा कितना है 60 डिग्री। तब क्या बोल रहा है कि मीनार की ऊंचाई निकालिए, तो यही ना ऊपर वाला मीनार है, और मीनार को हम मान लेते हैं x, यही हम लोगों को x निकालना है, ठीक है।
अब तुमको सोचना है कि x आखिर निकलेगा कैसे। तो हम सबसे पहले नाम दे देते हैं ए बी सी और इसका नाम देते हैं डी। सबसे पहले आप क्या कीजिए, ए बी सी से इसका आधार निकाल लीजिए, है ना। तो आप चलिए त्रिभुज ए बी सी में, त्रिभुज ए बी सी में अगर आप चलिएगा तो थीटा कितना है, ए बी सी का बात कर रहे हैं तो इसमें थीटा तो 45 है, तो थीटा हो गया हम लोगों को 45 डिग्री। और जो थीटा के सामने होता है वो तो पी होता है, यानी कि ए बी का मान 20 हो गया, जिसको पी बोल सकते हैं 20 मीटर। तो यहाँ से हम क्या निकालेंगे, बी निकाल लेंगे, क्योंकि एच तो कर्ण हो गया ना, तो हमको कर्ण से कोई फायदा नहीं है, हम बी सी निकालेंगे यहाँ से यहाँ तक, जिसको हम लोग बी बोल सकते हैं। तो यहाँ से लगाएंगे tan थीटा बराबर पी बटा में बी। तो tan थीटा कितना है 45 डिग्री बराबर पी कितना है 20 बटा बी की का बी रख देंगे। tan 45 का वैल्यू होता है एक, एक को हम एक बटा एक लिख सकते हैं, बीस बटा में बी, इसलिए तिरछा तिरछे गुना करेंगे तो बी बराबर बीस। अब बी का माने आधार, तो किसका आधार, तो त्रिभुज ए बी सी में आधार, तो ए बी सी में आधार क्या है बी सी, इसलिए हम लोगों को पता चल गया कि बी सी बराबर कितना बीस। अब हमको आप बी सी भी पता चल गया, तो अब हम चलेंगे कौन सी, तो उसके आप नीचे लिखिएगा कि अब, अब हम बड़ा वाला त्रिभुज चलेंगे D B C, D B C में डी बी सी त्रिभुज। अब डी बी सी में आप चलिएगा तो आप देख पा रहे होंगे कि कोण कितना है बड़ा वाला त्रिभुज के लिए, थीटा हो गया हम लोगों को साठ डिग्री, ठीक है। अब इस साठ डिग्री के सामने वाला कितना होगा, तो साठ डिग्री के सामने वाला होता है P, यानी कि लंब, और लंब कौन सा, तो डी बी ना लंब हो गया, बी और बी लंब हो गया। तो ध्यान रखिएगा थीटा हम लोगों को बड़ा वाला त्रिभुज में साठ है और इसके सामने वाला P होता है, तो P का मान कौन होगा, P मतलब यहाँ से जैसे अगर पूरा बड़ा वाला एंगल रहेगा तो साठ डिग्री, और साठ डिग्री के सामने वाला जो भुजा है वो डी बी है, और इसका पूरा हो जाएगा बीस प्लस में एक्स, P हो जाएगा हम लोगों को बीस प्लस एक्स। और B कितना है, तो B हम लोगों को पता है बीस, नहीं आखिर डी बी सी के लिए भी तो आधार बी सी हम लोगों को बी से ना होगा यहाँ से यहाँ तक।
और इसका पूरा हो जाएगा हम लोगों को 20 प्लस एक्स। अब यहाँ से टेन साठ बराबर आप कुछ लिखिएगा पी बटा में बी, और हमको तो मीनार का ऊंचाई निकालना है और जिसका ऊंचाई निकालना था उसको हम पहले ही एक्स मान लिए हैं। तो यहाँ से आप क्या कीजिएगा, टेन साठ का वैल्यू होता है रूट थ्री, तो इसको रूट थ्री बटा एक लिख लीजिए, और पी का मान है बीस प्लस एक्स और बटा बी का मान है बीस। तिरछा तिरछी गुना कीजिए तो बीस को रूट थ्री तो बीस रूट थ्री बराबर बीस को एक्स से तो बीस प्लस में एक्स। इसलिए x का मान निकालेंगे तो बीस रूट थ्री है, ये प्लस में है, इधर आएगा तो कौन सी होगा माइनस में, बीस रूट थ्री माइनस में बीस। और यहाँ से हम लोग बीस कॉमन करेंगे तो कितना होगा रूट थ्री माइनस एक, ठीक है। तो x का वैल्यू निकल गया। अब x का मान निकल गया, इसका मतलब मीनार का ऊंचाई निकल गया और यही हमको पूछा जा रहा था। तो कुल मिलाकर seven number that is easy question, लेकिन आपको समझना पड़ेगा कि आखिर हम कौन-कौन त्रिभुज में चलेंगे कि मीनार की ऊंचाई जो है हम लोग निकाल सकते हैं। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम लोग, question number eight. Question number eight क्या है, देख लो। सबसे पहले ज़रूरी जो चीज़ें हैं इस चैप्टर में, आप चीज़ों को पढ़ने के बाद उसका डायग्राम बनाना, that is a very very important. अगर आप ये नहीं कर पाते हो, डायग्राम आपसे नहीं बन पा रहा है, समझो आपसे फिर नहीं बनने की संभावना है। चलो हम अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं और फिर दिखाते हैं क्या बोल रहा है क्वेश्चन, ठीक है। अगला क्वेश्चन एट नंबर दिखा आ, दिख रहा होगा क्वेश्चन। एक पेडस्टल, देखो पेडस्टल का मतलब होता है आधार। जैसे मान लिया कि कोई मूर्ति उर्ति बनाया जाता है, उसके लिए एक ऊंचा स्तंभ जैसा नहीं बनाया जाता है, उसको पेडस्टल कहते हैं। तो बोला जा रहा है कि एक पेडस्टल के शिखर पर एक ऊंची मूर्ति लगी है। देखो सबसे पहले तो मान लो कि एक हम लोगों का धरती है, क्योंकि धरती पर ना कुछ भी ठहरेगा, हवा में तो कोई रुकेगा नहीं, इसलिए धरती हमेशा बना लो। ये हुआ धरती। अब पेडस्टल का मतलब समझना है कि पेडस्टल किसको कहते हैं। तो भाई जैसे घर के आगे दरवाजा पे ओटा नहीं बनाया जाता है ऊंचा, ठीक है, बैठने उठने के लिए ओटा, ठीक है, जिसको बोलते हैं, उस पे लोग आते हैं बैठते हैं वो। तो कुल मिलाकर यहाँ पे भी वही है, एक स्तंभ जैसा बनाया रहता है ताकि उसको ऊंचा मूर्ति किसी का बनाया जा रहता है, जैसे झांसी की रानी हो गया या फिर कहीं और जगह किसी की मूर्ति अगर बनाना होगा उसके लिए पहले ऊंचा बनाया जाता है स्तंभ, तब उसके ऊपर मूर्ति बनाया जाता है, ठीक है। तो पेडस्टल किसको कहते हैं? पेडस्टल का माना हुआ कि ऊंचा कोई स्तंभ। तो पेडस्टल है तो मान लो भाई कि यहाँ से लेकर यहाँ तक पेडस्टल है।
पेडस्टल है, ये हो गया हम लोगों को पेडस्टल, ठीक है। अभी पेडस्टल के शिखर पर, अच्छा पेडस्टल का शिखर कौन हुआ, तो पेडस्टल का तल या पाद बिंदु तो नीचे वाला हो गया और पेडस्टल का शिखर ऊपरे वाला हो गया, है ना। तो पेडस्टल का शिखर बोल रहा है तो इसका मतलब ऊपर शिखर पर एक इतना मीटर ऊंची मूर्ति लगी है। देखो मूर्ति का ऊंचाई दिया है 1.6, इसका मतलब कि ये हो गया हम लोगों को, ये हो गया हम लोगों को मूर्ति। ध्यान देना ये है क्या, तो ये है हम लोगों को मूर्ति, और वो मूर्ति कितना है 1.6 मीटर, ठीक है। ध्यान रखिएगा हम लोगों को मूर्ति जो है 1.6 मीटर ऊंचा है। और ये हो गया हम लोगों को पेडस्टल, पेडस्टल पर एक मूर्ति बनाया गया है और मूर्ति का ऊंचाई दिया है 1.6 मीटर। फिर क्या बोल रहा है कि भूमि के एक बिंदु से, तो भूमि तो नीचे ना है, तो भूमि के एक बिंदु मान लीजिए यहाँ है, भूमि की एक बिंदु से मूर्ति के शिखर का उन्नयन कोण, देखो ये हो गया बिंदु और मूर्ति का शिखर, तो मूर्ति तो ये वाला हो गया और मूर्ति का शिखर माने कि यहाँ, और यहाँ से यहाँ हो गया हम लोगों को उन्नयन कोण बोल रहा है कि 60 डिग्री होना चाहिए। हम आखिर यहीं क्यों मिला, यहाँ क्यों नहीं मिला, यहाँ क्यों नहीं मिला, ऐसे भी तो मिला सकते थे तिरछे, लेकिन बोला मूर्ति का शिखर से उन्नयन कोण। देख लो भूमि के एक बिंदु से मूर्ति के शिखर का उन्नयन कोण 60 डिग्री है और उसी बिंदु से पेडस्टल के शिखर का उन्नयन कोण, अच्छा पेडस्टल का शिखर का उन्नयन कोण इसी बिंदु से, माने भूमि का जो बिंदु है इसी बिंदु से अब पेडस्टल का शिखर देखना है, तो पेडस्टल तो नीचे वाला है, इसका शिखर ये है, अब इसका बोल रहा है कि उन्नयन कोण 45 डिग्री है, तो यहाँ से यहाँ तक 45 डिग्री, तो यहाँ 45 डिग्री है। पेडस्टल की ऊंचाई ज्ञात करना है, देख लो अब सवाल में पेडस्टल का ऊंचाई बताना है, तो पेडस्टल का मान लीजिए x, यहाँ से लेकर यहाँ तक हम लोगों का x है, ठीक है। अब फिगर तो क्लियर है, अब फिगर जब क्लियर है तो आप इसको जो है निकालिए। सबसे पहले सबका नाम दे दीजिए, ये हो गया हम लोगों को ए, ये हो जाएगा बी, ये हो जाएगा सी, ये हो जाएगा डी, ठीक है।
अब सबसे पहले आप चलिए छोटा त्रिभुज में ए बी सी में, ठीक है। तो त्रिभुज ए बी सी में, ए बी सी में चलिएगा तो थीटा कितना है, ए बी सी में थीटा हो गया हम लोगों को 45 डिग्री, ठीक है। और 45 डिग्री के सामने वाला को हम लोग पी कहते हैं, तो पी हो जाएगा हम लोगों को कितना, एक्स, एक्स ना माने हैं, और नीचे वाला हम लोगों को बी निकालना है। अच्छा, बी का मतलब कौन सी, तो बी का मतलब बी सी, बी सी ना निकलेगा। तो अब टेन थीटा करना कौन सी, टेन थीटा बराबर हो जाता है पी बटा में बी। टेन थीटा का मतलब टेन पैंतालीस बराबर पी का वैल्यू एक्स और बी का बी रख देंगे। टेन पैंतालीस का मान एक और एक को हम लोग एक बटा एक लिख सकते हैं। तिरछा तिरछी गुना करेंगे तो बी बराबर कौन सी, एक्स। और बी बराबर जब एक्स हो गया, इसीलिए हम बी को नाम दे देंगे बी सी बराबर एक्स, यानी कि यहाँ से यहाँ तक की दूरी कोची हो जाएगा, एक्स हो जाएगा। समझ में आ रहा है। अब इसके बाद करना कौन सी है, अब बड़ा वाला त्रिभुज में चलिए। तो बड़ा वाला त्रिभुज कौन सा है, बी डी सी बोलिए चाहे डी बी सी बोलिए, कुछ भी बोलिए, त्रिभुज डी बी सी में, ठीक है। अब त्रिभुज डी बी सी क्या है, तो एक बड़ा त्रिभुज है। जब बड़ा आप त्रिभुज में देख रहे हैं, बड़ा त्रिभुज मैंने डी बी सी, तो इसका कोण कितना है, तो पूरा तो हम लोगों को 60 डिग्री ना है, तो यहाँ थीटा हो जाएगा हम लोगों को 60, और 60 के सामने वाला को पी कहते हैं, नहीं तो इसके सामने तो पी कौन सा हो जाएगा, पूरा ना डी से लेकर बी तक, यानी पी का मान हो जाएगा 1.6 प्लस में एक्स, प्लस में एक्स। और बी कितना हो जाएगा, आधार हम लोगों को दिया है बी बराबर में एक्स, ठीक है। तो अब यहाँ से आप एक्स का मान निकाल लीजिएगा तो पेडस्टल का ऊंचाई हमको पता हो जाएगा। तो टेन साठ बराबर कौन सी कीजिएगा, पी बटा में बी। टेन साठ का वैल्यू हो जाता है रूट थ्री बटा में एक, और पी का मान कितना, तो 1.6 प्लस एक्स और बी का मान एक्स। तो आप यहाँ से एक्स का मान निकाल लीजिएगा और जो एक्स का मान आप निकालेंगे वही हो जाएगा हम लोगों को पेडस्टल की ऊंचाई, ठीक है। तो यही आपको एक्स का मान निकाल कर अच्छे तरीके से आंसर मैच करना है और हमें सेंड करना है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद।